नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड के विभिन्न विभागों में दो सौ पचासी जूनियर इंजीनियर की भर्ती। झारखंड कर्मचारी चयन आयोग ने मंगलवार को झारखंड डिप्लोमा स्तरीय संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2021 को लेकर विज्ञापन जारी कर दिया है। इसके तहत राज्य के विभिन्न विभागों में दो सौ पचासी कनीय अभियंताओं की नियुक्ति होगी। इनमें विद्युत, असैनिक और यांत्रिकी कनीय अभियंता शामिल हैं। जेएसएससी की इस भर्ती में आवेदन करने के इच्छुक अभ्यर्थी आयोग की वेबसाइट J S S C dot N I C dot in पर जाकर भर्ती नोटिफिकेशन के अनुसार आवेदन कर सकता है। बता दें, प्रतियोगिता परीक्षा के लिए अगले साल 23 जनवरी से 22 फरवरी तक फॉर्म ऑनलाइन भरे जाएंगे। वहीं 25 फरवरी से 27 फरवरी तक परीक्षा शुल्क का भुगतान और फोटो व हस्ताक्षर अपलोड होंगे। परीक्षा शुल्क सौ रुपये, लेकिन एससी एसटी वर्ग के लिए पचास रुपये निर्धारित है। झारखंड के उत्तर पश्चिमी भाग में कई स्थान पर मंगलवार को हल्की बारिश और ओलावृष्टि हुई। बुधवार और गुरुवार को भी राज्य के कई इलाके समेत उत्तर पूर्वी भाग में हल्के से मध्यम और हल्की बारिश के आसार हैं। 30 और 31 दिसंबर को मौसम शुष्क रहेगा, लेकिन कई जगहों पर घना कोहरा छाया रहेगा। इसको लेकर मौसम केंद्र की ओर से येलो अलर्ट भी जारी किया गया है। वहीं नए साल पर 1 जनवरी को सुबह में कोहरा और धुंध के बाद आसमान साफ रहेगा। राजस्थान में बने साइक्लोनिक सर्कुलेशन के प्रभाव से पलामू प्रमंडल के डाल्टनगंज, गढ़वा, लातेहार के अलावा लोहरदगा, चतरा और कोडरमा समेत सीमावर्ती मध्य भाग के कई इलाके में हल्के से मध्य दर्ज की बारिश हुई। सिस्टम के प्रभाव से संबंधित इलाके में दिन भर आसमान में निचले स्तर पर बादल छाए रहे। झारखंड सरकार के दो साल समारोह की तैयारी का जायजा लेने पहुंचे सीएम हेमंत। झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन रांची के मोराबादी मैदान पहुंचे, जहां उन्होंने राज्य सरकार की दूसरी वर्षगांठ के मौके पर बुधवार को आयोजित होने वाले कार्यक्रम की तैयारियों का जायजा लिया। इस दौरान उन्होंने तैयारियों के संबंध में वहां उपस्थित पदाधिकारियों से पूरी जानकारी ली और आवश्यक दिशा निर्देश भी दिए। बता दें, सीएम ने कोरोना गाइडलाइन को ध्यान में रखते हुए कार्यक्रम में सम्मिलित होने वाले लाभुकों, आमजनों तथा अतिथियों के लिए सोशल डिस्टेंसिंग का अनुपालन सुनिश्चित करने को कहा। आपको बता दें कि 29 दिसंबर को झारखंड की हेमंत सोरेन सरकार के दो वर्ष पूरे हो रहे हैं। इस मौके पर राज्य स्तरीय कार्यक्रम का आयोजन किया जा रहा है। आपको बता दें कि 29 दिसंबर को ग्यारह बजकर पचपन मिनट से राजधानी रांची के ऐतिहासिक मोराबादी मैदान में झारखंड की हेमंत सोरेन सरकार की दूसरी वर्षगांठ के अवसर पर राज्य स्तरीय समारोह का आयोजन किया जा रहा है। लड़कियों की शादी की उम्र 21 करने पर सीएम हेमंत ने जताई असहमति। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने लड़कियों की शादी की उम्र 18 से बढ़ाकर 21 करने के केंद्र के फैसले को राजनीतिक बताते हुए असहमति जताई है। उन्होंने अपने आवास पर सोमवार को पत्रकार वार्ता के दौरान कहा कि लिव इन रिलेशनशिप को कानूनी मदद देने वाले आज के दौर में इस तरह का फैसला राजनीतिक लगता है।
लड़कियों की विवाह की न्यूनतम उम्र 14 से 18 वर्ष की गई, लेकिन क्या अब इससे कम उम्र में शादियां नहीं हो रही? अब इसे 21 किया जा रहा है। उन्होंने सवाल किया कि क्या आगे इसे 30 से 35 वर्ष किया जाएगा। अहम पहलू यह है कि केंद्र के इस फैसले के पीछे क्या सोच रही है। कुछ चीज़ें ऐसी होती है जो न चाहते हुए भी हो जाती है। सामाजिक रूप से विकसित वर्गों में लड़कियों की शादी वैसे भी 20 के बाद ही हो रही है। माध्यमिक और इंटरमीडिएट परीक्षा पंजीयन के लिए जैक ने तय की तारीख। जैक ने सत्र 2021-23 के माध्यमिक परीक्षा और इंटरमीडिएट परीक्षा में शामिल होने के लिए नियमित और स्वतंत्र छात्र छात्राओं के लिए कला, विज्ञान और वाणिज्य संकाय में रजिस्ट्रेशन करने की तिथि घोषित कर दी है। बता दें, सभी नियमित और स्वतंत्र छात्र छात्राओं को सूचित करने के लिए पत्र जारी करते हुए विद्यालयों और इंटर महाविद्यालयों के प्रधानों को कहा गया है कि नौवीं और ग्यारहवीं कक्षा की वार्षिक परीक्षा 2022 के लिए परीक्षा प्रपत्र और वार्षिक माध्यमिक एवं इंटरमीडिएट परीक्षा 2023 के लिए पंजीयन आवेदन ऑनलाइन माध्यम से जमा कराना शुरू कर दे। जैक ने इसके लिए बाकायदा तिथि भी तय कर दी है। माध्यमिक परीक्षा के पंजीयन के लिए बिना विलंब शुल्क के 3 जनवरी 2022 तक जिला शिक्षा पदाधिकारी के पास ऑनलाइन माध्यम से प्रपत्र भरा जा सकता है। वहीं विलंब शुल्क के साथ 6 से 11 जनवरी तक भरा जा सकता है। ओमिक्रोन को देखते हुए झारखंड सरकार रिम्स के माध्यम से खरीदेगी जीनोम मशीन। झारखंड सरकार कोरोना के नए वेरिएंट की पहचान को लेकर जीनोम सीक्वेंसिंग मशीन की खरीद रिम्स के माध्यम से करने पर विचार कर रही है। इसको लेकर प्रबंधन को जल्द आदेश दिया जाएगा। बता दें, यह मशीन सरकार को पहले खुद खरीदनी थी, लेकिन टैक्स के रूप में 90 से पंचानवे लाख रुपए का खर्च आने की वजह से सरकार अब रिम्स के जरिए मशीन खरीदना चाह रही है। रिम्स को शोध कार्य के लिए मशीन खरीदने पर जीएसटी के रूप में लगने वाला टैक्स माफ हो जाएगा। इससे सरकार का काफ़ी पैसा बचेगा। Jharkhand me mask नहीं पहनने वालों पर पचास रुपए का जुर्माना। स्वास्थ्य विभाग ने झारखंड में 15 से 18 साल के बच्चों के टीकाकरण को लेकर तैयारी शुरू कर दी है। साथ ही सूबे में तीसरी लहर से बचाव को लेकर भी सरकार सख्ती कदम उठाने जा रही है। बता दें, इसके तहत जल्द ही मास्क नहीं पहनने वालों से पचास रुपये जुर्माना वसूला जाएगा। साथ ही सूबे के हर जिले में प्रशासन के द्वारा अभियान चलाकर कोविड प्रोटोकॉल का पालन नहीं करने वालों पर कार्रवाई की जाएगी। स्वास्थ्य विभाग की ओर से इस बाबत एक प्रस्ताव आपदा प्रबंधन विभाग को भेजा गया है। स्वास्थ्य विभाग के अपर मुख्य सचिव अरुण कुमार सिंह ने लोगों से अपील की है कि वह कोविड प्रोटोकॉल का पालन करें, खुद ही बचे और लोगों को बचाए।
झारखंड में 1700 एएसआई को प्रोन्नति का इंतजार। राज्य के 1700 एएसआई को प्रोन्नति नियमावली में संशोधन नहीं होने के कारण करीब डेढ़ साल से लटकी हुई है। विभागीय मंत्री की सहमति के बावजूद विभाग में नियमावली संशोधन की फाइल की धीमी रफ्तार प्रोन्नति में बाधक बनी है। बता दें, वर्ष 2016 के बाद किसी भी जमादार को दरोगा में प्रोन्नति नहीं मिली। इस पाँच साल की अवधि में बिना दरोगा बने ही करीब 250 जमादार सेवानिवृत्त हो गए, जबकि करीब 1700 जमादारों को प्रोन्नति का इंतजार है। झारखंड के तीन सौ बहत्तर बच्चे चार साल से लापता, साल 2021 में सबसे ज्यादा। जनवरी 2017 से अक्टूबर 2021 तक राज्य में सत्ताईस सौ सत्ताईस बच्चे लापता हो गए हैं। इनमें से ग्यारह सौ चौदह लड़के और सोलह सौ तेरह लड़कियां हैं। बता दें, इनमें से अब तक नौ सौ तैंतालीस लड़के और चौदह सौ बारह लड़कियों को ही झारखंड पुलिस ने बरामद किया है। वहीं अब भी एक सौ इकहत्तर लड़के और दो सौ एक लड़कियां ऐसी हैं जिनका चार साल से कोई सुराग नहीं मिल सका। इनमें से रांची से पचपन, खूंटी से पंद्रह, गुमला से पैंतीस, सिमडेगा से अठारह, लोहरदगा से ग्यारह, पूर्वी सिंहभूम से छियासी, पश्चिमी सिंहभूम से नौ, सरायकेला से छः, पलामू से चौदह, लातेहार से छः, गढ़वा से पाँच, हजारीबाग से दस, रामगढ़ से एक शामिल हैं। झारखंड में एक बार फिर से कोरोना के मरीज बढ़ने लगे हैं। बता दें, झारखंड में एक सौ अड़तीस नए केस मिले हैं, जबकि 22 मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या चार सौ अस्सी है। भारत में सात हज़ार नौ सौ चौहत्तर नए केस मिले हैं, जबकि छः हज़ार नौ सौ चौवन मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या छिहत्तर हज़ार एक सौ पंचानवे है। एनसीईआरटी आगामी सत्र 2022-23 में किताबों के सिलेबस में करेगा कटौती। देश के लाखों छात्रों के लिए राहत भरी खबर सामने आई है। बता दें, राष्ट्रीय शैक्षणिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद ने आगामी सत्र 2022-23 से स्कूलों के सिलेबस और किताबों में कटौती का फैसला किया है। बता दें, यह फैसला देश के शिक्षा क्षेत्र पर कोरोना महामारी के असर के कारण लिया है। महामारी के प्रकोप के कारण देश में स्कूल काफ़ी समय तक बंद रहे थे। वहीं संक्रमण के मामलों में एक बार फिर से तेजी देखने को मिलने लगी है। कोरोना के ओमिक्रोन वेरिएंट के खतरे के बीच देश के विभिन्न राज्यों में केस बढ़ने शुरू हो गए हैं। कई स्कूलों में भी संक्रमण के बड़े मामले सामने आए हैं। इस कारण स्कूलों को बंद भी कर दिया गया है। सरकार बना रही सभी विभागों की नियुक्ति नियमावली, मंत्री रामेश्वर। वित्त एवं खाद्य आपूर्ति मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव ने कहा है कि अलग झारखंड राज्य गठन के बाद भाजपा ने अपने 16 वर्षों के शासनकाल में राज्य के विकास को लेकर कुछ नहीं सोचा। वहीं विपरीत परिस्थिति में हेमंत सरकार ने दो वर्ष काफी काम किया। आने वाले तीन वर्ष में गठबंधन की सरकार अपने सभी वादे को पूरा करेगी। डॉक्टर रामेश्वर उरांव ने सोमवार को सरकार के दो वर्ष पूरे होने पर पत्रकारों से बातचीत करते हुए सरकार की उपलब्धियां गिनाई।
वन विभाग में नौकरी देने के नाम पर होने लगी साइबर ठगी। वन विभाग की फर्जी वेबसाइट बनाकर वनरक्षी की नौकरी देने का झांसा देने के आरोपी प्रवीण कुमार झा को डोरंडा पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। बता दें, वह बोकारो के सेक्टर छह स्थित क्वार्टर नंबर एक हज़ार अड़तालीस का रहने वाला है। आरोप है कि उसने अपने दोस्त मनोज कुमार के साथ मिलकर गो डैडी के जरिए फर्जी वेबसाइट बनाया था। उसके बाद वेबसाइट पर वन विभाग में नौकरी देने का विज्ञापन निकाला, जिसकी जानकारी मुख्य वन संरक्षक ओम प्रकाश को हुई, जिसके बाद उन्होंने 27 जुलाई 2021 को डोरंडा थाना में प्राथमिकी दर्ज कराई। इसकी जानकारी डोरंडा पुलिस ने साइबर सेल की प्रभारी डीएसपी यशोधरा को दी। झारखंड का गर्म जल स्रोत, जहां नहाने से दूर होते हैं चर्म रोग। झारखंड का लातेहार जिला वन, पहाड़ों व झरनों के लिए जाना जाता है, लेकिन यहां कई ऐसे स्थल हैं जिनकी स्थानीय स्तर पर खूब ख्याति है। ऐसे में ही एक है ततहा नदी का गर्म जल स्रोत। बता दें, सदर प्रखंड की ठे पोचरा पंचायत के जारमा गांव में स्थित ततहा गर्म पानी का स्रोत अवस्थित है। जिला मुख्यालय से इसकी दूरी तकरीबन 10 किलोमीटर है, जबकि ठे पोचरा पंचायत मुख्यालय से इसकी दूरी तकरीबन चार किलोमीटर है। लोग बताते हैं कि यह पानी औषधीय है और यहाँ नहाने से चर्म रोग दूर होते हैं। उद्घाटन के तेरह दिन बाद भी शुरू नहीं हुई धान की खरीदारी। झारखंड के गढ़वा जिले में उद्घाटन के तेरह दिन के बाद भी धान क्रय केंद्रों में खरीदारी प्रारंभ नहीं हो सकी है। बता दें, ऐसे में किसानों के बीच धान बेचने को लेकर अकुलाहट का लाभ बिचौलिया उठा रहे हैं। धान क्रय केंद्र खोलने में जितनी देरी होगी, किसानों के ऊपर बिचौलिए उतने ज़्यादा हावी होंगे। अभी भी बिचौलिए गांव-गांव घूमकर किसानों से 10 से 12 रुपये प्रति किलो की दर से धान खरीद रहे हैं। बाद में इसी धान को फर्जी किसानों की आईडी से न्यूनतम समर्थन मूल्य पर पैक्स को बेच दिया जाएगा। आपको बता दें कि गढ़वा प्रखंड के दुबे मरहटिया पैक्स में मंत्री मिथिलेश ठाकुर के हाथों 15 दिसंबर को धान क्रय केंद्र का उद्घाटन किया गया था, लेकिन इस उद्घाटन के बाद अभी तक राज्य की ओर से पैक्स को आधारभूत सामग्री उपलब्ध नहीं कराई जा सकी। हजारीबाग जिले में सड़क सुरक्षा पर सालाना साढ़े छह लाख खर्च, फिर भी दुर्घटनाओं में कमी नहीं। हजारीबाग जिले में सड़क सुरक्षा पर प्रतिवर्ष साढ़े छह लाख खर्च हैं। इसके बाद भी चौपारण की दनुआ घाटी में सड़क दुर्घटनाएँ रुकने का नाम नहीं ले रही है। बता दें, इस सड़क की देखरेख एनएचएआई की जिम्मे है। यह सड़क कोलकाता दिल्ली को जोड़ती है। इसमें चौपारण के चौरदरहा से गोरहर कुल इकहत्तर किमी एनएचएआई को देखरेख की जिम्मेवारी है।
मौसम विभाग की बड़ी चेतावनी। झारखंड में अभी लोगों को ठंड से राहत मिलने की उम्मीद नजर नहीं आ रही है। वहीं अब जो मौसम विभाग ने चेतावनी जारी की है, उसके बाद ऐसा लग रहा है कि आने वाले दिनों में ठंड अभी और ज़्यादा बढ़ने वाली है। बता दें, मौसम विभाग ने गढ़वा और लातेहार जिले के लिए चेतावनी जारी करते हुए कहा है कि अगले कुछ घंटों में जिले के कुछ इलाकों में हल्की बारिश के साथ ही वज्रपात हो सकती है, जिससे लोगों को मुश्किलें होगी। मौसम विभाग ने लोगों के लिए चेतावनी जारी करते हुए कहा है कि लोग सुरक्षित स्थानों पर चले जाएं। मौसम विभाग ने खासकर किसानों के लिए कहा है कि किसानों को अपने खेतों में न जाने और पेड़ के नीचे और बिजली के खंभों से दूर रहने के निर्देश दिए हैं। जहां पढ़ाई वहीं नौकरी, झारखंड सरकार पूरा करेगी वादा। झारखंड सरकार के दो साल पूरा होने पर झारखंड प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष राजेश ठाकुर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर कई महत्वपूर्ण बातें कही। राज्य में नौकरी के लिए नई नियमावली के सवाल पर उन्होंने कहा कि इसमें कतई कोई बुरा नहीं है कि लोग जहां पढ़ाई के लिए जाते हैं वहीं नौकरी तलाशे। राज्य में पढ़े बच्चों को ही झारखंड में नौकरी लेने के निर्णय का उन्होंने बचाव किया। कोई युवक जहां पढ़ाई करता है वहीं उसे नौकरी भी मिले तो इससे बेहतर कुछ नहीं हो सकता। आजसू मना रहा विश्वघात दिवस। आजसू के केंद्रीय अध्यक्ष सुरेश महतो ने राज्य की हेमंत सरकार पर निशाना साधा है। उन्होंने कहा कि चुनाव से पूर्व जिन मुद्दों और विषयों को लेकर हेमंत सोरेन जनता के बीच गए थे, वे दो साल में भी उन विषयों को हल नहीं कर सके। न तो सरकार खतियान के आधार पर स्थानीयता को परिभाषित कर पाई और न ही युवाओं को घोषणा के अनुसार रोजगार ही मिला। राज्य की जनता छली गई, उनके साथ विश्वासघात हुआ है। इसे लेकर आजसू पार्टी राज्य की वर्तमान सरकार के दो साल पूरे होने को विश्वघात दिवस के रूप में मना रही है। सभी जिलों और प्रखंडों में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की घोषणा और हकीकत को पार्टी जनता के सामने ला रही है। गुमला से भाकपा माओवादी के सहयोगी गिरफ्तार। गुमला के बिशुनपुर थाना पुलिस को एक बड़ी कामयाबी मिली है। पुलिस ने टेमर करचा गांव के भाकपा माओवादी के सहयोगी को एक देसी कट्टा के साथ गिरफ्तार कर लिया है। माओवादी के सहयोगी के पास से पुलिस को एक देसी कट्टा, दो जिंदा कारतूस एवं नक्सली पोस्टर भी बरामद हुआ है। एचईसी मजदूरों की हड़ताल जारी। एचईसी में एक बार फिर त्रिपक्षीय वार्ता विफल रही। एचईसी में बकाया वेतन को लेकर एक सहमति नहीं बन सकी, जिसके कारण एचईसी कर्मियों की हड़ताल जारी रहेगी। बता दें, क्षेत्रीय श्रमायुक्त ए के नायक की पहल पर एचईसी प्रबंधन और श्रमिक संगठनों की बैठक बुलाई गई, जिसमें बकाया छह माह के वेतन भुगतान को लेकर चल रहे हड़ताल को समाप्त करने के संबंध में एचईसी मुख्यालय में बैठक की गई। एचईसी प्रबंधन का कहना था कि वह दो माह का बकाया वेतन भुगतान तत्काल नहीं कर सकता, क्योंकि एचईसी की मौजूदा स्थिति अच्छी नहीं है। उन्होंने श्रमिक संगठनों को यह आश्वासन जरूर दिया है कि प्रत्येक माह कर्मियों को उनका वेतन भुगतान कर दिया जाएगा।
रांची में अब ऑनलाइन होगी साफ सफाई की निगरानी। राजधानी की सफाई व्यवस्था पटरी पर लाने की कवायद शुरू हो गई है। बता दें, नए साल पर राजधानी में सफाई व्यवस्था की ऑनलाइन निगरानी शुरू कर दी जाएगी। इसे लेकर नगर आयुक्त मुकेश कुमार ने सफाई के काम में जुटी एजेंसियों के प्रतिनिधियों को दिशा निर्देश जारी किए हैं। बता दें, नए साल की शुरुआत के पहले हफ्ते में ही सभी एजेंसियों को काम पूरा करना होगा। नगर आयुक्त ने साफ कहा है कि किसी भी तरह की रियायत किसी के साथ नहीं बरती जाएगी। नए साल की शुरुआत के पहले हफ्ते में ही सभी एजेंसियों को काम पूरा करना होगा। डोर टू डोर कचरा उठाव की निगरानी शुरू कर दी जाएगी। इसके लिए इस साल के अंत इकतीस दिसंबर तक सीडीसी कंपनी को रेडियो फ्रीक्वेंसी आइडेंटिफिकेशन चिप और सर्वर लगाने का काम हर हाल में पूरा करने का निर्देश दिया गया। पिस्टल की गोली से कार्रवाई चला रहे झारखंड के नक्सली। झारखंड के अपराधी और नक्सली पिस्टल की गोली से कार्रवाई चला रहे हैं। केवल पुलिस और सेना को सप्लाई की जाने वाली नाइन एम एम की गोलियों का जुगाड़ मुश्किल हुआ तो अपराधियों, नक्सलियों, उग्रवादियों और हथियार तस्करों ने इसका तकनीकी हल निकाल लिया है। बता दें, मुंगेर सहित बिहार झारखंड के विभिन्न स्थानों में अवैध हथियार बनाने वाले तस्करों ने अब कार्बाइन के बैरल ही साइज और डिजाइन बदल दी। बैरल में बदलाव कर उसे ऐसा बनाया गया है कि 7.65 एमएम की गोली फिट हो जाए। बीएड में नामांकन के लिए ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन शुरू। बीएड में नामांकन के लिए ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया मंगलवार से शुरू हो गई है। बता दें, झारखंड कंबाइंड एग्जामिनेशन बोर्ड ने बीएड में नामांकन के लिए तीसरे राउंड की काउंसलिंग का शेड्यूल जारी कर दिया है। इसमें काउंसलिंग में शामिल होने के लिए छात्र छात्राएं इकतीस दिसंबर तक निबंधन करा सकते हैं। वहीं इसके बाद तीन जनवरी को फाइनल मेरिट लिस्ट जारी की जाएगी। इसमें जिन उम्मीदवारों का नाम होगा वे पाँच से बारह जनवरी तक फॉर्म भर सकेंगे। केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा ने शहीद दिवस की तैयारियों का लिया जायजा। केंद्रीय जनजातीय मामलों के मंत्री सह स्थानीय सांसद अर्जुन मुंडा ने खरसावां के शहीद दिवस का जायजा लिया। वहीं शहीद पार्क पहुंचकर वहां किए जा रहे सौंदर्यीकरण कार्य को भी देखा। इस दौरान शहीद पार्क की बेहतरी के लिए कई सुझाव भी दिए। मौके पर केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा ने कहा कि खरसावां का शहीद स्थल अब लोगों के लिए प्रेरणा और शक्ति स्थल बन गया है। बता दें, केंद्रीय मंत्री श्री मुंडा ने कहा कि उन्होंने अपने मुख्यमंत्री काल में शहीद पार्क का निर्माण कार्य शुरू करवाया था। धन्यवाद। ऐसे आप हमें लड़कियों की शादी की उम्र 21 बरस या 18 बरस होना चाहिए, कमेंट बॉक्स कर अपनी सुझाव अवश्य दें।
यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना प्यारा सा फीडबैक अवश्य दे। Thank you.